अस्सलाम friends, welcome to my channel Shabnoor Ali. यहाँ पर मेरे पास कुछ है, एक है हमेलिया की कटिंग और यहाँ पर कुछ Gailardia की कटिंग से हमारे पास, तो हम इसको जल्दी जल्दी से ग्रो कर देते हैं। दो तीन दिन हो गए हैं इनको लाए हुए और ये इस पानी में रखी हुई थी। आजकल सीज़न तो नहीं है इसको कटिंग करने का, लेकिन हम इसको शेड में रख देंगे तो हो सकता है कि ये कटिंग ग्रो हो जाए। अब मुझे ये Gailardia की कुछ कटिंग्स मिल भी गई थी, इस वजह से मैं सोचती हूँ कि इसको लगा दूँ। तो इसमें कुछ फूल हैं प्यारे प्यारे से, अच्छे अच्छे से, लेकिन बीज नहीं हैं। तो इनको बीज से तो आसानी से ग्रो किया जा सकता है, कटिंग से भी आसानी से ग्रो हो जाते हैं, लेकिन क्योंकि मौसम नहीं है तो हो सकता है कि ना भी ग्रो हो, पर एक कोशिश करने में क्या जाता है। तो मैं क्या करती हूँ कि इसके जितने भी ये सूखी सूखी सी टहनियाँ हैं उनको हटा देंगे। फ्रेश फ्रेश जो ग्रीन ग्रीन है टॉप की, वो चार पाँच इंच तक की लेयर हम निकाल लेंगे। तो हम क्या करेंगे कि इनको कट करते हैं और फिर आपके पास कोई जेल, रूटिंग जेल वगैरह, हल्दी पाउडर जो कुछ हो आप उसमें लगा सकते हैं या फिर ऐसे भी इसको ग्रो कर सकते हैं। तो देखिए मैं इनको कट करके निकाल देती हूँ, चार पाँच छः इंच तक की कटिंग। और उसके अलावा जितने पत्ते हैं इसके उन सबको रिमूव कर देते हैं, क्योंकि पत्ते होते हैं ना वो एक्स्ट्रा एनर्जी लेते हैं और सिर्फ स्टेम होती है तो वो आसानी से ग्रो हो जाती है। तो ये देखिए मैंने सारे सूखे सूखे पत्तों को हटाकर इसको एक पॉट में ग्रो कर दिया है, जिसमें मैंने पहले से कटिंग को लगाया हुआ था। और इसके लिए मैंने एक वेल ड्रेन सॉइल ली हुई है और इसको वाटरिंग कर देते हैं। सबसे मेन चीज़ ये है कि इसे रखना है मुझे इसी बालकनी पर। तो इसमें ड्रेस है ना कि ये कटिंग को मैंने पहले से लगा रखा है, तो ये बहुत अच्छी मिट्टी है, इसमें लग गई है उसकी कटिंग। अब हम क्या करते हैं कि इन सबको कंपोस्ट बिन में डाल देते हैं। एक छोटी सी वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो फ्रेंड्स तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा और अच्छे अच्छे से कमेंट कीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।